हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। आपने दही बड़ा तो कई बार बनाए होंगे, लेकिन एक बार सौंठ बड़ा बना के देखिएगा। इस तरीके से जो आपको बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे, मिनटों में बन के हो जाते हैं तैयार और टेस्ट में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। और देखिए कितने ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं। वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी लिया है मूँग की दाल और मैंने इस छिलके वाली मूंग की दाल ली हुई है। आप एक कटोरी या जिस चीज़ से भी आप इसका मेज़रमेंट करें तो उससे कर लीजिएगा। तो देखिए इसको मैंने तीन से चार घंटे के लिए बढ़िया से फूलने डाल दिया था, तो ये अच्छे से भींग चुकी है और देखिए अच्छे से फूल भी चुकी है। और इसे मैंने पानी से धुलाई करके हल्का सा तौलिया पर डाल के थोड़ा सा सुखा लिया है। अब क्या करेंगे, इसे मिक्सी जार में डालकर हम इसे पीस लेंगे। ध्यान रखिए कि इसमें कोई पानी वगैरह हमें ऐड नहीं करना है और दाल भी हमारी ज़्यादा गीली नहीं होनी चाहिए। अगर दाल ज़्यादा गीली होगी तो हमारे जो बड़े बनेंगे ना बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। और बस थोड़ा सा आप धुलने के बाद तौलिए पे डाल देंगे तो ये अच्छे से सूख जाएगी। तो देखिए थोड़ा सा दरदरा पीस के तैयार कर लेना है, बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा होना चाहिए। पानी मैंने बिल्कुल भी नहीं डाला है क्योंकि दाल हमारी बहुत अच्छे से फूल चुकी थी, इसलिए यहाँ पे पानी डालने की भी ज़रूरत नहीं है। और इसे एक बड़े से बर्तन में हम डाल देंगे क्योंकि इसे थोड़ा सा हमें फेंटना भी पड़ेगा। और ऐसे ही करते हुए हम बाकी दाल को भी पीस लेते हैं, कोई पानी वगैरह नहीं डालेंगे, ऐसे ही पीस के तैयार कर लेंगे। तो देखिए सारी दाल पीस चुकी है और इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। इसमें मैंने कुछ नहीं डाला है, लेकिन थोड़ा सा हम इसमें नमक डालेंगे, यानी कि एक चौथाई चम्मच के करीबन नमक डालेंगे, थोड़ा सा मीठा सोडा डालेंगे और इसे रख देंगे साइड में। अब देखिए यहाँ ले रही हूँ मैं अमचूर, एक कटोरी मैंने अमचूर लिया हुआ है। इसे तीन से चार घंटे गर्म पानी में भिगोने डाल दिया था। आप इमली का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन अमचूर से जो टेस्ट आएगा ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा, इमली से नहीं आएगा। तो मैंने यहाँ पे अमचूर को तीन से चार घंटे गुनगुने पानी में डाल दिया था और फिर इसे धुलाई करके मिक्सी जार में हम डालेंगे और बढ़िया सा इसका एक पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। जैसे कि हमने एक कटोरी मूंग की दाल ली हुई थी, उसी हिसाब से मैंने यहाँ पे एक कटोरी अमचूर लिया हुआ है। जो अमचूर होता है ना सूखा, जो अपना आम सुखा कर रखते हैं ना, बस ये वही वाला अमचूर है। और इसमें मैंने डाल दिया एक गिलास भर के पानी। अब इसे हम पीस लेंगे और इसे पीसेंगे। अगर लग रहा है पानी कम हो रहा है तो इसमें आप पानी और भी डाल सकते हैं और इसे बढ़िया से एकदम से बारीक पीस के तैयार कर लेना है। इसमें कोई रेसेस वगैरह ना रहे, इसलिए हम इसे छलनी से छान लेंगे। जिस तरीके से हम इमली वगैरह का पेस्ट छानते हैं ना, बस उसी तरीके से इसे हम अच्छे से चम्मच के हिला हिला के अच्छे से हम इसको छान लेंगे। और इस तरीके की चटनी बड़े जो आप बनाएँगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। दही बड़े भी आप भूल जाएँगे इस चटनी बड़े के आगे, जो कि मिनटों में बन के तैयार हो जाते हैं और टेस्ट में तो इसका क्या कहना, बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। एक बार बनाएँगे ना तो बार बार बनाएँगे। तो देखिए इसको जो बाकी हमारा जो अमचूर का ऊपर का जो बचा हुआ है ना, जो मोटा मोटा हिस्सा, इसे हम हटा देंगे। बाकी आप इस सब्जी वगैरह में भी डाल के यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए बढ़िया से हमारा ये पेस्ट बन के हो चुका है तैयार इमली वाला। तो इसे हम रख देते हैं आप साइड में। अब क्या करेंगे, अब हमने जो दाल पीस के रखी हुई थी ना, उसे हम थोड़ा सा इसमें नमक और हल्का सा खाना सोडा मिला देंगे, यानी कि मैंने इसमें एक चौथाई चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच के करीबन डाला है मीठा सोडा। तो अच्छे से इसे हम फेंट लेंगे तीन से चार मिनट के लिए, ताकि हमारे जो यहाँ पे बड़े बनेंगे ना बहुत ज़्यादा अच्छे बन के तैयार होंगे। और इसे तीन से चार मिनट मैंने अच्छे से फेंट लिया। यहाँ तेल भी मेरा गर्म हो चुका है। थोड़ा सा पीस डालकर देखेंगे कि तेल अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं। तो देखिएगा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। ज़्यादा हमें गर्म नहीं करना है, हिसाब से ही गर्म करना है और इसे हम छोटे छोटे पीसेस में डाल देंगे। तो देखिए ज़्यादा बड़े पीस बिल्कुल नहीं डालेंगे, तो छोटे छोटे से ही पीस हमें डाल के तैयार कर लेने हैं। और अलटते पलटते दोनों साइड से हम इन्हें सेक लेंगे। और बस दाल हल्की सी मोटी रखनी है, ज़्यादा बारीक बिल्कुल भी मत रखिएगा। और जो हमने यहाँ पे मीठा सोडा डाला हुआ है, अगर आप पसंद करें तो डाल दीजिएगा, ना करें तो फिर भी ये फूल जाएँगे, लेकिन उससे क्या होगा ना, हल्के से सॉफ्ट भी बनेंगे। तो बस एक बार में जितने पीसेस आएँ इसे हमें डाल देने हैं कढ़ाई के अंदर और देखिएगा इसे अलटते पलटते दोनों साइड से हम सेक लेंगे। मिनटों में ही सिक्के हो जाएँगे ये तैयार। सो फ्रेंड्स, अभी तक मेरे वीडियो में आपको कोई भी चीज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिएगा, ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स साथ शेयर भी करिएगा और नई नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो बस इसे हम सेक लेते हैं, अलटते पलटते धीमी धीमी आंच पर ही सेकना है, ज़्यादा हाई फ्लेम पे हमें नहीं सेकना है, वरना जो हमारी दाल है ना अच्छे से नहीं पक पाएगी और हमारे जो जो यहाँ पे जो हम बड़े बना रहे हैं वो बिल्कुल भी अच्छे से नहीं पक पाएँगे। तो बस अलटते पलटते हमें दोनों साइड से इन्हें अच्छे से सेक लेना है और कुछ ही देर के बाद में ये बढ़िया से सिक जाएँगे। और इसे सेकने के लिए मैंने यहाँ पे सरसों के तेल का यूज किया हुआ है, आप जो भी तेल खाते हो उसका यूज कर सकते हैं। तो देखिएगा ये अच्छे से सिक चुके हैं, यानी कि इनका कलर चेंज हो जाए तो हमें इन्हें बाहर निकाल लेना है। तो इनका कलर चेंज हो चुका है, अब इन्हें हम तेल को इस तरीके से निचोड़ते हुए हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से सिके हुए हैं। तो देखिए मिनटों की मेहनत के बाद में सारे बड़े हमारे सिक्के हो गए हैं तैयार। बस ऐसे ही आपको सेक लेना है, ज़्यादा बड़े बड़े पीसेस बनाएंगे तो ये फूल के बहुत बड़े हो जाएंगे, इसलिए इन्हें छोटे छोटे पीसेस में ही तैयार कर लेना है। यहाँ पे मैंने एक कटोरी में लिया है गुनगुना पानी, उस गुनगुने पानी में डाल दिया मैंने आधा चम्मच के करीबन नमक और साथ में ही डाल देंगे हम यहाँ पे थोड़ी सी हींग। हींग ज़रूर डालिएगा और उसी में जो हमने बड़े सेक के रखे हुए थे डाल देंगे। इससे क्या होगा ना, जो हमारे बड़े बढ़िया से फूल जाएंगे और ये हमारे जब चटनी में जाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो बस कुछ देर के बाद में हम इन्हें निचोड़ लेंगे, यानी कि इनके अंदर जो भी पानी होगा वो निकल जाएगा। और बस इसमें निचोड़ने के बाद आप देख सकते हैं ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं निचोड़ना है, हल्का हल्का निचोड़ के तैयार कर लेना है। और चलेगा अब इसकी चटनी बनाते हैं। तो कढ़ाई में एक चम्मच तेल तेल डाला हुआ है, उसमें थोड़ी सी मैंने जीरा डाल दिया है, दो लौंग डाल दी, एक बड़ी वाली जो इलायची होती है ना मसाले वाली वो डाली हुई है। अच्छे से चटक जाए तो उसके बाद में जो हमने यहाँ पे अमचूर का पेस्ट बना कर रखा हुआ था वो डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाल देंगे खंगाल कर, क्योंकि अभी ये ज़्यादा गाढ़ा है। और ध्यान रखिएगा चटनी हमें गाढ़ी नहीं करनी है, चटनी अगर गाढ़ी हो जाएगी तो हमारे जो बड़े हैं उनके अंदर अच्छे से नहीं भर पाएगी। तो बस मैंने यहाँ पे आधा गिलास के करीबन पानी डाला हुआ है, देख सकते हैं आप।
किस तरीके से इसका गाढ़ापन है और साथ में डाल देंगे हम यहाँ पे आधा कप के करीबन गुड़। अगर आप चीनी पसंद करते हैं तो यहाँ पे चीनी भी डाल सकते हैं। फिर डाल दिया मैंने आधा चम्मच धनिया पाउडर और देखिए आधा चम्मच डाली है मैंने लाल मिर्ची पाउडर। उसके बाद में आधा चम्मच डाला है जीरा पाउडर, आधा चम्मच डाला है मैंने यहाँ पे सफ़ेद वाला नमक और देखिए आधा चम्मच डाली हुई मैंने यहाँ पे काली मिर्ची और आधा चम्मच डाला हुआ है मैंने यहाँ पे सौंठ, आधा चम्मच डाला हुआ है काला नमक। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। क्वांटिटी अपने हिसाब से रखिए, जिस तरीके से आप कम ज़्यादा बना रहे हैं उसके हिसाब से रखिएगा और बस अच्छे से मिक्स करेंगे। जब बढ़िया से इसमें बॉयल आने लग जाएगा और चटनी हमारी अच्छे से पक जाएगी, यानी कि ज़्यादा गाढ़ी बिल्कुल भी नहीं करनी है, तो हमने जो बड़े सेक के रखे हुए थे वो हम डाल देते हैं इसके अंदर। गरम गरम चटनी में जब बड़े जाएँगे ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे और इनके अंदर मतलब जो चटनी है ना अच्छे से भर जाएगी। जब चटनी अच्छे से भर जाएगी ना तो बहुत ही अच्छे हमारे बड़े लगेंगे। तो मैंने गैस को यहाँ पे बंद कर दिया है, क्योंकि अगर हम इसे पकाएँगे ज़्यादा तो ये ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो बस गैस को बंद कर दीजिएगा इस समय और इसे ढक देंगे कुछ टाइम के लिए, ताकि हमारे जो चटनी है ना बड़ों के अंदर बहुत अच्छी तरीके से भर जाए। तो देखिएगा, मुझे वीडियो जल्दी शूट करना था तो मैंने इसे पाँच मिनट तक ही ढक के रखा हुआ था। और बस ये देखिए प्लेट में डालेंगे, आप देख सकते हैं देखने में ही मुँह में पानी आ रहा है, खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बने हैं। एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, एक बार बनाइएगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके ये सौंठ बड़े या चटनी बड़े आप इनको क्या नाम देंगे, मुझे ये भी कमेंट करके बताइएगा। तो देखिए कितने ज़्यादा सॉफ्ट बन के हुए हैं तैयार, और इन्जॉय करिएगा। इस तरीके से अगर आप एक बार बनाएँगे ना तो इन्हें बार बार बनाएँगे, आप देखिएगा कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं और इनके अंदर जो हमारी चटनी है ना बढ़िया से भर चुकी है। और एक बार एक और काट के दिखाती हूँ, इसी तरीके से आप बनाइएगा तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, जब तक के लिए बाय बाय।